जी अस्सलाम वालेकुम। This is Taimur bin Kaleem, online arbitrage trainer here. So आज हम जो है वो KEEPA के थ्रू किस तरीके से प्रोडक्ट हंटिंग करते हैं और किसी भी प्रोडक्ट के स्टेट्स किस तरीके से हम लोग चेक करते हैं वो आज हम सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग KEEPA ऑन कर लेते हैं। ये मेरे पास KEEPA ऑन हुआ हुआ है। डेटा का ऑप्शन आपके पास मौजूद होता है, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। जब आप डेटा पर क्लिक करेंगे तो आप मेक श्योर कर लें कि आपकी मार्केट प्लेस, जिस भी मार्केट प्लेस में आप काम कर रहे हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट हुई हुई हो। मैं यूएस मार्केट प्लेस में काम कर रहा हूँ तो डॉट कॉम में सेलेक्ट करूँगा, राइट। देन आप यहाँ आके प्रोडक्ट फाइंडर के ऊपर टेक आउट करते हैं। जब आप प्रोडक्ट फाइंडर के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके का एक फॉर्म जो है वो ओपन अप हो जाता है। तो इसके अंदर हम लोग अपना क्राइटेरिया पुटअप करते हैं। आप इसके अंदर कम से कम बी एस आर और ज़्यादा से ज़्यादा यानी मैक्सिमम बी एस आर और मिनिमम बी एस आर दोनों पुटअप कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले minimum B S R let suppose कि मैं सिक्स थाउजेंड लिख देता हूँ। Minimum B S R six thousand, buy box इसको आप टेक आउट नहीं करेंगे। अमेज़ोन जो देख रहे हैं आप यहाँ पर, इसको must be out of stock करेंगे ताकि जो भी हमें प्रोडक्ट्स यहाँ पर दिखाई जाएं उसके अंदर अमेज़ोन आउट ऑफ स्टॉक हो। उसके बाद जो है आप इसको स्क्रॉल डाउन करके और इसके अंदर एक ऑप्शन होता है लिस्ट प्राइस का कि हमारी प्राइस कितनी होनी चाहिए। तो लिस्ट प्राइस जो है वो आपके सामने यहाँ पे मौजूद है। क्राइटेरिया के मुताबिक ट्वेंटी फाइव डॉलर होनी चाहिए मिनिमम। और उसके बाद जो है ऑफ़र रिट्राइव को हम लोग देख लेते हैं। रूट बेस कैटेगरी, कैटेगरी अगर आप तमाम कैटेगरीज में सेलेक्ट करना चाहें तो तब भी कर सकते हैं, बट किसी में मैं जो हूँ वो किसी एक कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। लेट सपोज कि हम लोग टॉयज़ एंड गेम्स के अंदर प्रोडक्ट्स को देख रहे हैं, सही है। सब कैटेगरीज आप इसको रहने दें, इसको टेक आउट नहीं कीजिएगा। बट और इसको स्क्रॉल डाउन करके ऑफर काउंट रिट्राइव यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं। तो मिनिमम अगर हम बात करें तो टू एफ बी ए हो और टू एफ बी एम हो, सही है। मैक्सिमम अगर आप FBA रखना चाहें तो थ्री टू फोर रख सकते हैं और एफ बी एम ज़्यादा होने चाहिए। ये याद रखिएगा कि FBA से ज़्यादा होने चाहिए एफ बी एम, ताकि आपके पास जो है वो अच्छी प्रोडक्ट्स और बहुत ज़्यादा अच्छी स्टेट्स की प्रोडक्ट्स जो हैं वो सामने आ सकें और आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो सकें। देन हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और डिजिटल प्रोडक्ट को आप ऑफ कर दें, यहाँ से नो वेरिएशन को टेक आउट कर दें। डिजिटल प्रोडक्ट्स हम नहीं देख रहे और वेरिएशन वाली प्रोडक्ट्स भी नहीं देख रहे। देन आप क्या करते हैं कि आप वेट आपके जो क्राइटेरिया में दिया गया था वेट, वैसे तो बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, आप रेटिंग्स भी लिख सकते हैं, रिव्यू काउंट्स भी लिख सकते हैं, जो जो आपके क्राइटेरिया में मौजूद है आप वो सब लिख कर चेकआउट कर सकते हैं। तो बट मैं ये आपको बट क्विक व्यू दे रहा हूँ इसका कि आइटम वेट जो है वो आप क्राइटेरिया के मुताबिक मैक्सिमम 1500 रखें और देन आप क्या करें, इसको फाइंड आउट करें। जब आप फाइंड प्रोडक्ट पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आपके पास सर्चिंग शुरू हो जाती है और आपके पास यहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको शो होना शुरू हो जाते हैं। लेट सपोज कि मैं यहाँ पर इस प्रोडक्ट को ओपन कर लेता हूँ ताकि इसके स्टेट्स को चेक किया जा सके। देन जैसे ही आपके सामने ये प्रोडक्ट ओपन होता है तो आप सबसे पहले ये सारे बटन्स को क्लोज कर देते हैं। सबसे पहले हम जो है वो सेल्स रैंक देख लेते हैं। सेल्स रैंक जो है इस प्रोडक्ट का वो आपको शो हो रहा होगा आपके क्राइटेरिया के मुताबिक 6880 है, बहुत अच्छा है। अब बाय बॉक्स चेक कर लेते हैं। बाय बॉक्स में ये देखना होता है कि अमेज़ॉन मौजूद है या नहीं है और FBA कितने लोग कर रहे हैं और एफबीएम कितने कर रहे हैं, वो आप यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं थर्ड पार्टी FBA को टेक आउट करने के बाद, सही है। देन आप यहाँ से स्टेट्स को चेक करते हैं। स्टेट्स के अंदर आपको प्रोडक्ट की जो है वो lowest price, current price, highest price और एवरेज प्राइस विद सेल्स रैंक, ये तमाम चीज़ें शो हो रही होती हैं। तो इससे भी हम लोग अमेज़ॉन से प्रोडक्ट की प्राइस हिस्ट्री जान सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर प्रोडक्ट की प्राइस दिख रही है ट्वेंटी वन डॉलर इन्होंने हमें बताई है प्रोडक्ट की प्राइस। लेट सपोज कि आप अब डेटा के अंदर जाते हैं। जब हम डेटा के अंदर जाते हैं तो किसी भी प्रोडक्ट का डेटा ओपन करने के बाद हमें तमाम तर उसके स्टेट्स वो वाज़े हो जाते हैं। जी, तो आपके सामने जो है प्रोडक्ट के रेटिंग और रिव्यूज़ तमाम स्टेट्स जो हैं वो यहाँ सामने रहते हैं। आप इस तरीके से चेकआउट कर सकते हैं कि इसका सेल्स रैंक करंट कितना है, थर्टी डेज़ में, नाइन्टी डेज़ में कितना है, हमारे क्राइटेरिया से मैच कर रहा है या नहीं कर रहा, और बाय बॉक्स यानी करंटली किस प्राइस के ऊपर सेल हो रही है प्रोडक्ट, 21.99 डॉलर से सेल हो रही है। अमेज़ॉन 90 डेज़ में ओ ओ एस मीन्स के आउट ऑफ स्टॉक है अमेज़ॉन 100%, राइट। देन आप स्क्रॉल डाउन करके इसके अंदर ऑफर काउंट भी चेकआउट कर सकते हैं कि कितने लोग FBA कर रहे हैं, कितने लोग एफबीएम कर रहे हैं। मैं यहाँ पर एक दफ़ा वापस आपको बताता चलूँ कि आपके FBA की तादाद एफबीएम से ज़्यादा होनी चाहिए, which is more beneficial for you और your product hunting here. So then हम ऑफर काउंट के ऊपर क्लिक आउट करते हैं। ऑफर काउंट के ऊपर क्लिक आउट करने के बाद हम 30 डेज़ की सेल्स चेक करते हैं कि तमाम सेलर्स मिलकर कितनी सेल्स कर रहे हैं। It must be more than 300 units in thirty days, कि 30 डेज़ के अंदर 300 यूनिट से ज़्यादा तमाम सेलर सेल कर रहे हो। अगर कम है तो फिर भी हम इसे कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन सेल सेल रेशो कम होगा इसका 30 डेज़ में। तो देन हम बाय बॉक्स को चेकआउट कर लेते हैं। बाय बॉक्स की तरफ जब हम जाते हैं तो हम यहाँ से परसेंटेज देखते हैं कि इक्वली डिवाइड हो रहा है मेजॉरिटी सेलर्स के अंदर और कितने डॉलर्स के अंदर प्रोडक्ट सेल होता रहा है पिछले दिनों में, एवरेज काउंट कितने रखे हुए हैं इन लोगों के पास, स्टॉक कितने हैं सेलर्स के पास और उन सेलर्स में से कौन लोग FBA कर रहे हैं, जिनके सामने आप ये टिक देख रहे होंगे, टिक लगा हुआ दिख रहा है, तो वो लोग जो है तमाम सेलर जो है FBA sellers हैं और उनको बाय बॉक्स मिल रहा है। इट्स मीन ये है, सही है। देन आप आगे इसको मूव फॉरवर्ड करके देख सकते हैं कि कब कब इन लोगों को बाय बॉक्स जो है रोटेट हुआ है अमेज़ोन की तरफ से। अच्छा, एक पॉइंट और मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करता चलूँ कि जब हम लोग किसी भी प्रोडक्ट को जब हम लोग किसी भी प्रोडक्ट को चेकआउट कर रहे होते हैं कि मेक श्योर कि आपकी प्राइस, आपकी स्टेट्स, आपके सेल्स रैंक, आपके अमेज़ॉन आउट ऑफ स्टॉक है या नहीं है, it must be 90 days के अंदर अमेज़ॉन जो है वो Amazon 100% out of stock रहना चाहिए, क्योंकि उसकी बेसिक वजह ये होती है कि अगर 90 डेज़ या 98 डे 90 परसेंट या 99 परसेंट भी होता है तो इट्स मीन कि अमेज़ॉन की पॉलिसी के मुताबिक अमेज़ॉन विद इन सेवन डेज़ और अ वीक और अ मंथ जो है वो उस प्रोडक्ट के ऊपर वापस इनलिस्ट हो सकता है। और ऐसी सूरत में जब अमेज़ॉन वापस किसी भी प्रोडक्ट पे इनलिस्ट होता है और उस प्रोडक्ट को खुद सेल करने के लिए आ जाता है तो ऐसी सूरत में प्रोडक्ट की प्राइस बहुत कम हो जाती है, जो कि हमारे लिए बहुत बड़ी एक हर्डल क्रिएट कर देती है। सही है। तो लेट सपोज हम लोग वापस जो है एक चीज़ यहाँ पे रह गई थी, अमेज़ॉन प्राइस ट्रैकर के अंदर हम लोग वापसी आते हैं, हम लोग यहाँ से देखते हैं लेट सपोज कि ये आखिरी सेलर हैं, एक सेलर है, सही है। देन आप क्या करते हो, इन सेलर पे क्लिक करते हो तो आपको सेलर की, आपके जो कॉम्पिटिटर हैं उनकी भी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ से गेट कर सकते हो कि वो लोग कितने कब इस प्रोडक्ट को सेल करने आए, उनको बाय बॉक्स मिला है, कब मिला है, कब नहीं मिला, उनके पास स्टॉक कितना अवेलेबल है। तो ये सारी स्टडी जो है आपको सेलर का नाम क्या है, उसकी रेटिंग क्या है, रिव्यूज़ क्या हैं, सही है, कितने परसेंट वो बाय बॉक्स विन करता रहा है पिछले थर्टी डेज़ के अंदर। तो ये तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे लिए बेनिफिशियल साबित होती है जब हम किसी भी प्रोडक्ट को इनलिस्ट करके और सेल की तरफ जाते हैं, ताकि हमें पता होता है कि हमारे कॉम्पिटिटर जो है वो कितने स्टॉक के साथ, कितने रिव्यूज़ के साथ, कितने रेटिंग्स के साथ बैठे हैं। तो उसके लिए फिर हमें उनको बीट करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहती है। तो ये प्रोडक्ट हंटिंग का ओवरऑल क्राइटेरिया था और प्रोडक्ट हंट कैसे की जाती है बाय यूजिंग KEEPA। आज हम लोगों ने ये चीज़ सीखी है। इंशाल्लाह आप चैनल के साथ कनेक्ट रहिएगा। आने वाले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा अच्छी और KEEPA से मुतालिक ही डील्स को किस तरीके से यूज़ करते हैं और और इस पर किस तरीके से प्रोडक्ट हंट कर सकते हैं वो आपको सिखाई जाएगी इंशाल्लाह। Thank you, अल्लाह हाफिज़।